hallo dosto, welcome back to my channel cooking blog में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लेकर आए हैं कच्चे नारियल की बर्फ़ी। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और बनाना बिल्कुल ईजी है। आप 10 से 15 मिनट में इसे आप बना सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमने यहाँ पे देखिए नारियल को अच्छी तरह से छील लिया है और इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लेते हैं, जो कि बहुत आसानी से कट जा रहे हैं और छीलने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है, अच्छी तरह से छील गया है। और यहाँ पे देखिए हमने इसके पीसेस कर लिए हैं बिल्कुल छोटे-छोटे। फिर इसको हम डालते हैं मिक्सी जार में और मिक्सी जार में डालने के बाद बस इसका ढक्कन हम बंद करते हैं और इसको हम पीस लेते हैं। इसमें पानी वानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए बिल्कुल गरी के बुरादे की तरह बन करके रेडी हो गया है नारियल, और जो कि बहुत ही soft हो गया है। तो चलिए अब इसको बनाते हैं। तो सबसे पहले गैस पे हम रखाएँ, रखेंगे कढ़ाई को और इसमें हम डालते हैं चीनी, जितनी हमें आवश्यकता हो, जितना आप मीठा खाते हो अपनी आवश्यकता अनुसार डालें और इसको अच्छी तरह से चलाते हैं। इसका बिल्कुल गाढ़ा सा पेस्ट तैयार करेंगे चीनी का, बिना पानी डाले सीरा तैयार करेंगे सिरका। तो यहाँ पे देखिए अच्छी तरह से चीनी थोड़ी-थोड़ी घुल रही है और काफ़ी पकड़ भी रही थी, लेकिन अभी ये मेल्ट हो जाएगी अच्छी तरह से। तो यहाँ पे देखिए पाँच से छः मिनट में चीनी हमारी अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है और बिल्कुल गाढ़ा इसका बैटर बन गया है। और इसको बस एक मिनट चलाने के बाद अब इसमें हम ऐड करेंगे अपने दूध को। तो यहाँ पे 500 ग्राम के करीब हमने दूध लिया था और इसको हम डाल देते हैं। तो दूध हमारा पहले से गर्म था और डालने के बाद देखिए कितनी अच्छी पपड़ी जम गई है चीनी चाशनी वाली हमारी। और अब ये थोड़ी देर में दूध में घुल जाएगी, अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगी। तो इसको अच्छी तरह से हम चलाएंगे। गैस की फ्लेम को हम हाई कर देते हैं ताकि जल्दी से जो चीनी हमारी है पपड़ी की तरह जम गई है अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए धीरे धीरे ये मेल्ट हो रही है और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि जितना भी कढ़ाई में हमारे चीनी लगा हुआ है अच्छी तरह से मेल्ट हो जाए। तो यहाँ पे देखिए अच्छी तरह से घुल गई है, दूध का कलर भी चेंज हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे बुरादे को। तो यहाँ पे बुरादे हमने जो पीस के रखे हैं उसको डाल देते हैं और इसको चलाते हैं। तो यहाँ पे चलाने के बाद देखिए कितनी गाढ़ी हो गई है और अच्छी तरह से पीस भी गया था दरदरा बिल्कुल। और इसको हम 10 मिनट तक ऐसे हाई फ्लेम पे अब पकाएंगे। और यहाँ पे हमने थोड़ी सी इलायची डाल दी है फ्लेवर के लिए।
और फिर इसको पकाने के बाद इसको पाँच मिनट जब पक जाएगा, अच्छी तरह से बॉयल आ रहे हैं तो अब यहाँ पे हम डालेंगे अपनी मलाई को। तो यहाँ पे देखिए आधी कटोरी ही हमने मलाई ली है और इसको डाल देते हैं। आप मावा का यूज़ भी कर सकते हैं, लेकिन मावा की जगह पे हम मलाई डाल रहे हैं, जिससे कि जो बर्फ़ी हमारी है और भी टेस्टी बन कर के आएगी। और मलाई डालने के बाद इसको लगातार हम चलाएँगे। गैस की फ्लेम को हम हाई ही रखेंगे, लो नहीं करेंगे। और इसको अच्छी तरह से मेल्ट करते हुए जितने भी मतलब दूध दिख रहे हैं उसको हम सुखा लेंगे अच्छी तरह से मलाई या दूध को। अब यहाँ पे हम एक चम्मच के करीब घी डालेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक चम्मच भर के हमने घी लिया है और उसको डाल देते हैं। और घी डालने के बाद अब इसको अच्छी तरह से हम फिर मिक्स कर लेते हैं। और अच्छी तरह से बस पाँच मिनट में अच्छी तरह से सूख जाएगा, अच्छी तरह से बन करके बर्फ़ी हमारी रेडी हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए अच्छी तरह से सूख रहा है, इसको हम लगातार चलाते रहेंगे ताकि नीचे पकड़े ना और जो दूध है वो बिल्कुल सूख जाए अच्छी तरह से। तो यहाँ पे देखिए कितना अच्छा इसका कलर दिख रहा है। और बस यहाँ पे बिल्कुल एक मिनट में हमारी नारियल की बर्फ़ी बन कर के रेडी हो जाएगी। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और एक बड़ी सी कटोरी में हम रखेंगे। घी लगा लेंगे पहले नीचे से, फिर इसके ऊपर से हम नारियल के बैटर को डालेंगे और इसको अच्छी तरह से पलटे की सहायता से दाब दाब कर हम सेट कर देंगे इसको। आपके पास मिठाई वाली कंटेनर है, उस पर भी डाल करके आप रख सकते हैं। और यहाँ पे देखिए इसको हम दो घंटे तक फ्रिज में रख दिए हैं, अच्छी तरह से सेट हो गया है। अब इसको हम काट लेते हैं। तो यहाँ पे चक्कू की सहायता से बड़े बड़े पीसेस में हम काट रहे हैं। आप अपनी आवश्यकता अनुसार काटें, जैसे आपको पसंद हो। यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से कट भी जा रहा था, बिल्कुल अच्छी तरह से सेट हो गया है। और फिर इसको हम बर्फ़ी का शेप दे देंगे। तो यहाँ पे देखिए कितना यम्मी दिखने में लग रहा है। तो बस आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।